नमस्कार, मैं सुनीता KATHA MANTHAN में आप सबका स्वागत करती हूँ। KATHA MANTHAN में आज सुनिए सुमित्रानंदन पंत, सुमित्रानंदन पंत जी की द्वारा रचित कहानी दंपत्ति। इस रचना के द्वारा उन्होंने एक साधारण दंपति की जीवन यात्रा का वर्णन किया है। तो चलिए शुरू करते हैं कहानी दंपति, लेखक सुमित्रानंदन पंत। पार्वती की शादी छुटपन में हो गई थी। वह गांव की लड़की थी। पिता खेती बाड़ी का काम देखते थे। जात के ब्राह्मण थे। थोड़ी सी जमीन थी। स्वयं खेती का काम ना कर सकने के कारण उन्होंने असामी रख लिए थे। जो कुछ उससे पैदा हो जाता उसी में किसी तरह गुजर कर लेते। कुटुंब कुछ छोटा ना था। माँ अभी जीती थी। एक विधवा भावज थी जिसके दो बच्चे थे। उनके भरण पोषण का भार भी पार्वती के पिता पर था। पार्वती से बड़े चार भाई बहन थे और भगवान की कृपा से किसी तरह दिन अच्छी तरह कट जाते थे। अधिकांश समय भजन पूजन भगवत रामायण के पठन पाठन में व्यतीत होता था। गांव में मान भी अच्छा था। छोटे बड़े सब में अपने नेक स्वभाव के लिए प्रसिद्ध भी थे। दान दक्षिणा में जो धन मिलता उसी से पार्वती के बड़े भाई एंट्रेंस तक पढ़ सके थे। एक गांव के ब्रांच ऑफिस में पोस्ट मास्टर था तो दूसरा दूसरा डिस्ट्रिक्ट बोर्ड में क्लर्क। दोनों अपनी बहू और बच्चों का पालन पोषण करने लायक हो ही गए थे। पार्वती की बड़ी बहनों की शादी भी अच्छे घर ही घरों में हुई। दोनों खुशहाल थी। यही संतोष उसके नेक और दरिद्र पिता की मानसिक संपत्ति थी। पार्वती की शादी भी शहर में ही हो गई। उसके पिता की नेकी में प्रभाव था। अब वह निश्चित हो और भी तल्लीनता से भगवान की आराधना में समय यापन करते थे। पार्वती के पति शहर के डाकखाने में क्लर्क थे। पुरानी अंग्रेजी मिडिल पास थे। दुबले पतले थे सही, पर स्वास्थ्य अच्छा था। पार्वती के भाग से ही उसे ऐसे स्वामी मिले थे। पार्वती के सिवा उनके और कोई विनोद ही ना था। पोस्ट ऑफिस से सीधे घर आते और बालिका पार्वती के सहवास का सुख लूटते और किसी और उनकी आसक्ति या रुचि नहीं पाई जाती थी। पार्वती का रंग सांवला था। लंबी नाक, लंबा मुख, काली चिकनी स्नेह करुण मिश्रित आंखें, हंसी में लाज, लालसा और कुछ कुछ विजय दर्प था। नवयुवती होने के कारण सुंदर न होने पर भी बुरी न लगती थी। शादी के बाद चौदह साल की होने पर पार्वती स्वामी के घर आई थी और गौना तभी हुआ था। उसके स्वामी के लिए उसका स्त्रीत्व ही काफी था।
सुंदरता की उन्हें ऐसी परवाह न थी। जिस प्रकार गांव के साधारण संसार में पिता के सात्विक गृह में पली हुई पार्वती के मन में पति के घर के लिए कोई विशेष कल्पना न थी, केवल ब्याह का अनिर्वचनीय भाव और पति मिलने का लालसाहीन अज्ञात गुप्त सुख ही सब कुछ था। उसी तरह पार्वती के पति के लिए भी स्त्री की सुंदरता और गुणों का अधिक मूल्य नहीं था, केवल किसी स्त्री के अपने पत्नी होने के भाव से ही सबसे अधिक मोहिनी थी। संभव है, है यह नई जवानी के कारण हो या साधारण वातावरण में पलने के कारण। दूसरी अपनी बन गई है, कैसा मधुर रहस्य है। दूर एकदम समीप आ गया, नहीं दूर पास का भेद भी नहीं रह गया। कल्पना ने सत्य का आसन ग्रहण कर लिया, अपने ही साथ एक ही आसन, उसे छिपाकर कल्पना ही रखकर उसकी मनोहरता को चारों ओर से घेर कर उसकी रक्षा करनी चाहिए। पत्नी के प्रति उनके अस्पष्ट भावों का ऐसा ही कुछ अर्थ था। वह स्वभाव से ही स्त्री प्रिय थे। उस स्त्री के बड़े भाग्य हैं जिसे स्त्री प्रिय स्वामी मिलता है। पुरुष तो बाहर ही के संसार में खोया रहता। गांव की पार्वती के और भी बड़े भाग्य थे जो वह शहर के घर और स्त्री स्त्रैण पति पा गई थी। बाहर की सारी संपत्ति जैसे उसने अपनी मुट्ठी के भीतर ही मिल गई। पति का समस्त लाड़ प्यार और ध्यान अपनी ओर खिंचा पाकर पार्वती आत्मविजय, दर्प और आनंद से पूर्ण होकर जीवन व्यतीत करने लगी। गांव की लड़की होने के कारण वह घर का सारा कामकाज बात ही बात में पूरा कर डालती। इसमें उसे जरा भी आलस न लगता था। वह हष्ट पुष्ट तो थी ही, अपने ही हाथ से खाना पकाती, रोटी बनाकर बड़े ही चाव से पति को खिलाती। कभी-कभी पेट में अधिक ना समा पाने के कारण विवश हो पत्नी का आग्रह टाल देने पर दंपति में मधुर कलह का भी उदय हो जाता, पर वह दोनों की आंखें मिलते ही डूब भी जाता था। पार्वती के प्रेम में समानता भाव से अधिक आदर ही का भाव था। इसलिए जिस प्रकार प्रेमी युगल परस्पर विश्वास एवं प्रेम का उपभोग करने और प्राय लड़ने, एक दूसरे को उत्तेजित करने, खिजाने में किसी प्रकार का संकोच या कसर नहीं रखते, उस प्रकार का दृश्य पार्वती कभी अपने सरल दाम्पत्य नाटक में ना उपस्थित होने देती। पति के कटाक्षों, तानों, उत्तेजनाओं को वह हंसकर सिर मटकाकर सहकर निर्मल कर देती। पार्वती को कपड़ों का अधिक शौक ना था, बनाव श्रृंगार की ओर कभी उसका ध्यान ही नहीं जाता। वह तो हमेशा सीधी सादी लिबास में रहती। दूसरी स्त्रियों के रूप से उसने अब कभी अपने रूप की तुलना भी नहीं की। सुंदरता, साज और श्रृंगार के परे उसके स्वामी ने अपने समस्त हृदय से उसे जिस रूप में अपना लिया था, स्वीकार कर लिया था, उसी से उसकी आत्मतृप्ति हो जाती थी। पति के अधिक प्रेम के कारण उसकी श्रृंगार और भोग की लालसाएं सीमित हो गईं। गृहस्थी के खर्च से जो कुछ बचता उससे पार्वती अपने लिए गहना बनवा लेती थी।
उन्हें ही वह अपनी संपत्ति समझती थी, जिससे लक्ष्मी स्थिर रहती है। वे गहने पति को रिझाने के काम में नहीं आते थे। हाँ, कभी तीज तिथि त्योहार के रोज या पास पड़ोस में ब्याह काज के समय पार्वती गहनों के चलन का खूब सदुपयोग करती थी। उसके स्वामी उसे अधिक देर तक बाहर नहीं रहने देते थे। पार्वती का भी कहीं जी ही नहीं लगता था। भीतर ही भीतर उसे जान पड़ता था कि बाहर जिन सब वस्तुओं से स्त्री का मूल्य आंका जाता है, वैसा तो उसमें कुछ है ही नहीं। केवल उसके स्वामी की ही ऐसी दिव्य दृष्टि है कि जिसने आत्मा के भीतर छिपा उसका गौरव पहचान लिया, उस पर निछावर हो गए। इसलिए पार्वती भी सखी सहेलियों से कटकर स्वामी के ही पास जीवन का अनुभव करती। उसे पति को घेरे रहने की आदत पड़ गई थी। इस दंपति के बीच कुछ अधिक बातें या रसालाप नहीं होता था। दोनों केवल एक दूसरे की इस उपस्थिति के ही प्यासे थे। दोनों अपने को एक दूसरे की आंखों से और संबंध में देखकर केंद्रित और आत्मसत हो सुख पाते थे। दोनों के बीच दूरी रहने पर भी जैसे शरीर शरीर को छुए रहता था। वह भले ही किसी उच्च श्रेणी का असीम बन जाने का आनंद या भाववाचक उल्लास ना हो, पर वह सीमित बन जाने का सुख था और पूर्ण सुख था, मांस का सुख था। एक का मन दूसरे का शरीर रूप धारण कर लेता था। दोनों के मन एक दूसरे की गंध से भरे रहते थे, इसलिए दूर रहने पर भी दोनों के शरीर मिले रहते थे। उनकी आपस में बिल्कुल सामान्य बातें हुआ करती थी। ना उनमें कला रहती थी, ना संस्कृति, ना भाव व्यंजना। सत्य को दोनों अपने भीतर, गहरे भीतर छिपाए रहते और उस असलियत के परस्पर छिपाव का दोनों उपभोग करते। वे पति पत्नी हैं, सब तरह से एक हैं, एक को दूसरे पर अधिकार से पूर्ण स्वतंत्रता और प्रेम। इन बातों को भी कहने की जरूरत है। इन बातों की याद भी क्यों आए? जीवन का सार अंतस्थल में छिपा रहे। क्या हृदय में धड़कन नहीं? कौन हर समय उस पर मन देता है? वह तो जीवन का रहस्य है, गुप्त, अति गुप्त। उस पर विस्मृति के जितने पर्दे पड़ सके उतना ही सुख है, आनंद है, स्वतंत्रता है। याद आने से जैसे मन दबने लगता है, हृदय पर बोझ आ जाता है। आशंका, भय, ताप, ना जाने क्यों। नहीं नहीं, वे एक नहीं दो हैं, अपरिचित हैं, भिन्न भिन्न हैं। उन्हें आपस में तो कुछ तो बोलना चाहिए, स्वांग करना चाहिए, सहानुभूति आदर रखना चाहिए, कुछ व्यापार तो हो। एक होना तो चुप्पी है, वे दो हैं। उनकी बातें कैसी होती थी? उनमें केवल वाणी होती, शब्द होते, मन की गर्मी और ठंडक होती। प्रेम प्रकाशन नहीं, भाव नहीं, अलंकार नहीं, और अर्थ भी क्या होता? उनकी बातें वस्तुएं होती, यही आटा, दाल, घर, बर्तन, तरकारी इत्यादि। उनकी बातें कार्य होती, आँख का मिलना, झपना, हाथों का उठना, गिरना, परस्पर सेवा इत्यादि। फिर भी ना जाने कैसे इन्हीं जड़ चेष्टाओं द्वारा उनके भीतर रस छलकता रहता था गुप्त रूप से। क्या लिखूं, कुछ भी तो प्रकट नहीं।
सब कुछ एकदम छिपा हुआ साधारण प्रचलित प्रतिदिन का। कला के लिए उनकी कहानी में स्थान भी है। कला को छिपाना ही कला है या नहीं, पर अपने को छिपाना ही उनका जीवन है। एक क्लर्क की गृहस्थी का, गांव को अशिक्षित सांवली पत्नी और शहर के नाम मात्र को शिक्षित निर्बल पति के जीवन का जो साधारण सुंदरताहीन गद्य था, उसे उन्होंने इतना अधिक अपना लिया था या भुला दिया था कि वह उनका सर्वस्व बनकर और कुछ ना बनकर पद्य हो गया था, उनकी लय में मिल गया था। कितना सामान्य सस्ता प्रतिदिन का सबका काम काज मात्र का उनका वह कवित्व होता था। दोनों मांस के टुकड़े या पिंड थे। आत्मा और मन भी मांस बनकर मूक जड़ विचार बुद्धि शून्य बन गए थे। वे शायद चेतना भी खो बैठे थे। हम हैं इसका ज्ञान भी। केवल दो मांस लोथ परस्पर घुल मिलकर अपने को भूल गए थे। घुलने मिलने का संस्कार बन गए थे। एक दूसरे को अति अधिक पहचानते थे, स्वयं खो गए थे। यह सब तो मैंने ज्यों का त्यों ही लिख दिया है, पर इस बीच स्वयं और सृष्टि चक्र भी तो अपना काम करते रहे। मनुष्य, प्रकृति, प्रवृत्ताएं, शारीरिक संपर्क, ब्याह की मुक्ति सभी ने मिलकर चीर परिचितों की तरह पार्वती के संसार को बदलने में, बड़ा बनाने में मदद की। इतिहास, शास्त्र और स्वभाव की दुहाई देनी व्यर्थ है। जनसंख्या का प्रश्न, संतान निग्रह, कृत्रिम अकृत्रिम उपाय तो कल की बातें हैं। ये सत्य से भी अधिक दंपत्ति के लिए मानी और जानी हुई बात थी। यही कि दोनों अब अधेड़ हो गए और पार्वती कई लड़के लड़कियों की माँ बन गई। ऐसा ही तो होता आया है, हो रहा है और होगा। और भगवान ना करे कि इसके सिवा कुछ और हो। हाँ, तो वित्तानुसार कई छोटे बड़े उत्सव आए। गृहस्थी में रोना आया, हंसी आई, कलरव, किलोल, पुचकार, फटकार, सुख दुख सब में अभ्युदय के ही चिन्ह प्रकट हुए। नए रूप, रंग, नई इच्छा, आशाएं, नए नए कलह और नई चिंताएं, बहुत बड़ा परिवर्तन उपस्थित हो गया। प्रारंभ की छोटी सी गृहस्थी नई हुई कि पुरानी, आगे बढ़ी कि पिछड़ी, ये बातें किस काम की हैं। जैसा होता है हुआ। दंपत्ति की शारीरिक, मानसिक, आर्थिक दशा धीरे धीरे अच्छे के लिए बदली कि बुरे के लिए। दोनों का रूप रंग निखर कर कहाँ चला गया था, क्या हुआ, कितने रोग आए, शोक आए, हर्ष आए, अभ्युदय आए, शिशिर आए, बसंत आए। किस पहलू पर जोर दिया जाए, किस दृष्टिकोण से देखा जाए, क्या कहा जाए, क्या छिपाया जाए, यह तो इस दंपत्ति के गृहस्थ की कहानी नहीं, यह कथा तो दूसरी ही कथा है। इसलिए इतिहास पढ़िए, दर्शन पढ़िए, ज्ञान विज्ञान देखिए। समय समय पर तो वह सब कुछ होता ही रहता है।
पर पार्वती के पुत्र शोक की बात तो लिखनी ही पड़ेगी। बीस बाईस साल के लड़के का मस्तिष्क खराब हो गया और, और अंत में यक्ष्मा का शिकार बन परलोकवासी बन गया। पार्वती ने उसके लिए जितने आंसू बहाए उतनी तो कभी रोगी की सेवा भी नहीं की। पागल लड़का मनुष्य तो समझा ही नहीं जाता, उसकी ओर ध्यान से वैसे ही खिंच जाता है। वह तो देवी प्रकोप की बात है, दुसाध्य है, उसमें किसी का क्या वश। और यक्ष्मा का रोग भी तो काल ही का निमंत्रण है, रोगी तो पहले ही मरा समझ लिया जाता है। विदेशी दवाओं के लिए वैद्य एकदम ना ही भरते हैं और साधारण स्थिति के डाकखाने के बाबू के लड़के के लिए बहुमूल्य रसादी दवाएं भी कहाँ तक खर्च की जा सकती हैं। सैनिटोरियम और स्वच्छ जलवायु के स्वप्न देखना भी ऐसे लोगों के लिए संगत नहीं। तिस पर लड़का पागल ठहरा। भाई सच्ची बात है, मृत्यु की चापलूसी करने से क्या फ़ायदा। सभी लोग भीतर ही भीतर ठीक बात है और अच्छी तरह समझते हैं, क्या किया जाए, सब तरह से लाचारी ही लाचारी। आंसू बहाने में मातृ हृदय ने किसी प्रकार की कमी नहीं रखी और धीरे धीरे समय ने कब बिचारी के हृदय का घाव किस तरह भर दिया, इसे कोई नहीं जानता। बाहर से तो ये गूंगे दंपति दुरुस्त ही दिखते हैं, भीतर अब भी छिपी हुई कसक हो कौन जाने। शादी के बाद प्रसूत बाधा से एक लड़की भी पार्वती की जाती रही। जन्म मृत्यु किसके हाथ में है। अब उसके लिए दो लड़के और एक लड़की रह गए। बड़े लड़के ने स्कूल लिविंग के बाद पिता के पद अनुसार अनुसरण कर लिया। पिता को अब पेंशन हो गई। लड़की लड़के की शादी अच्छे घर में हुई, पर स्त्री रुग्ण ही रहती। सुनता है सुनते हैं दो तीन बच्चों की माँ भी बन गई है। कोई कहते हैं कि गरीबों के लिए स्त्री प्रसंग ही एकमात्र तो मनोरंजन रह जाता है। संभव है, पर पुत्र ने भी स्त्री के बारे में सोलह आने पिता का ही स्वभाव पाया। पार्वती दूसरी कन्या का विवाह भी संपन्न कर चुकी। छोटा पुत्र जो अभी विद्यार्थी ही है, माँ के पास रहता है। पार्वती के स्वामी का बुढ़ापा, कला को उसमें शायद सहानुभूति हो सके, उसकी आलोचना कर सके। उसके मन में संतान के लिए रत्ती भर अनुराग देखने को नहीं मिलता। पत्नी के बाद उनके हृदय में धन संग्रह करने की इच्छा ने घर कर लिया है और बुढ़ापे के साथ साथ यह रोग और भी बढ़ रहा है। वह अंगूठे को तर्जनी से रगड़ते हुए सांकेतिक भाषा में सब पर यही प्रकट करते कि रुपये के बिना कुछ नहीं होता। रुपयों का बड़ा अभाव है। दूसरों के बारे में भी वह केवल उनकी माली हालत जानना पसंद करते। अपने छोटे से वेतन में उन्होंने थोड़ा बहुत अवश्य संचय कर लिया है। दूसरों के सामने पार्वती के पति अपने को सदैव रुग्ण, निशक्त, निकम्मा एवं दयनीय दिखलाया करते, जैसे वह सीधे साधे कुछ ना समझने वाले अबोध एवं इस जटिल संसार में जीवन यापन करने के लिए एकदम अयोग्य और अक्षय हों। इस प्रकार वह दूसरों की सहानुभूति भी अर्जन करने का शौक रखते हैं। वे सदैव स्वस्थ अवस्था में भी रोगी से बने रहते हैं। उठने बैठने में कराहना, आंखों में याचना का भाव भर लेना, मुख सिकोड़कर उसे झुर्रियों की जाली में छिपा लेना, यह उनका बुढ़ापे का अभिनय है। इस प्रकार का दिखावा और स्वांग पार्वती को भी अब बहुत देखना और सहना पड़ता है। इसी के बहाने वह अब उससे छोटी से छोटी सेवा और काम करवा लेते हैं। संभव है युवावस्था के उनके गूंगे प्रेम की ऐसी ही अपाहिज परिणति हुई हो। पार्वती ने उनके प्रेम और धन संचय के भाव को अपना लिया है। पति के प्रेम पर वह मुग्ध है। उनकी जादतियों और दुर्बलताओं के प्रति अनजान पर संभव है यह उसका व्यवहार का चित्र हो। भीतर ही भीतर वह उन पर खींचती हो, ऊबती हो, किंतु अपने पति के प्रेम प्रदर्शन से उसे कभी तृप्ति नहीं होती। जब कभी उसके पति उसका नाम लेकर या बेटे बेटी को संबोधन कर उसे पुकार लगाते अथवा औरतों के गिरोह की परवाह न कर उसके पास जाकर खड़े हो जाते अथवा घर का काज करते समय उसका पल्ला पकड़े रहते, जैसे कि बुढ़ापे में पेंशन पाने के बाद उनका अभ्यास हो गया है। तब पार्वती लाज, संकोच, खींच, उब का अभिनय करती हुई भीतर ही भीतर उनकी रस अनुरुक्ति का उपयोग करती देखी गई है। वह उनसे उल्हाने के स्वर में कहती है, अरे मेरे साथ क्या फिर रहे हो, कोई कागज या अखबार हाथ में क्यों नहीं ले लेते? या अपने लड़के से कहती, गिरेंद्र बेटा जरा इनसे कह तो दे सही कि कागज बाचे, जरा घूमे फिरे धूप का मुंह देके कह तो दे बेटा। अभी हाल में ही पार्वती के स्वामी बीमार पड़ गए थे। रोग ने अचानक भयंकर रूप पकड़ लिया। पार्वती ने जिस लग्न, साहस और दिन रात के अथक परिश्रम से उनकी सेवा की वह अवर्णनीय है। काल से लड़कर जैसे उसने अपने स्वामी को फिर से लौटा लिया। पड़ोस के पढ़े लिखों का कहना है कि अपने समाज में स्त्री की परवशता ही पार्वती की इस भगीरथ प्रयत्न का कारण है। पुत्र के लिए यह सेवा प्रणेता की प्रवृत्ति कहाँ सो रही थी, अतः उसे अधिक श्रेय नहीं देते, पर पढ़े लिखे संदिग्ध जो रहते हैं। पुराने लोग तो उसका कारण पार्वती की अनन्य भक्ति, पति भक्ति ही बतलाते हैं और इसके लिए उसे सावित्री की प्रशंसा भी करते हैं। पार्वती को स्वयं उसका कारण ज्ञात नहीं। आश्चर्य उसे भी होता है कि पति को मृत्यु के मुख में देखकर उसके दीर्घ जीवन के परिश्रम से थके गले बूढ़े अंगों में कैसी प्रबल शक्ति और कहाँ से आ गई, नींद भूख भी कहाँ खो गई। जो कुछ भी हो, पति को जीवन दान मिल गया। भगवान दया निधान है। बीमारी के बाद और कुछ बुढ़ापे के कारण भी पार्वती के स्वामी की स्मृति कुछ क्षीण हो गई। कभी-कभी भ्रांत भी हो जाती हैं। स्वप्न को जागृत अवस्था की घटना समझने लगते हैं। आंखों में शक्तिहीन चमक आ गई। मस्तिष्क की नाड़ियों पर अधिकार खो रहे हैं। अब वे पार्वती के बिना क्षण भर नहीं रह सकते। वही माँ है, वही मंत्री, वही सखी। पार्वती के स्वामी खुली हुई ग्राम्य हंसी हंसते हैं और हंसने में हाथ पर हाथ भी मारते हैं। अब हंसी ने उस हंसी ने अब भी उनका साथ नहीं छोड़ा। उनमें एक प्रकार की रसिकता की मात्रा भी है। पार्वती को प्रायः उसका स्वाद मिला करता है। अब भी पार्वती का जीवन ही दंपत्ति का जीवन है। पेंशन के बाद छोटी सी आर्थिक दशा में और भी कमी आ जाने के कारण बूढ़ी पार्वती पर घर के प्रबंध का भार और बढ़ गया। वह स्वयं पानी खींचती, बर्तन मांजती, उसके सिर पर बात का गोला निकल आया। कभी मैंने उसे खिन विरक्त उबा खींचा नहीं पाया। अब भी स्वामी का मुस्कुराते हुए मुख से स्वागत करती है। वह आधार है स्वामी चित्र, वह रूपरेखा रंग है, स्वामी मूर्ति है, वह गृहस्थ की अस्थि का ढांचा है, स्वामी मांसपिंड है, वह निद्रा है, स्वामी स्वप्न है तो वह चेतना, स्वामी अनुभूति। उस रोज स्वामी के पास सुबह के समय पानी का लोटा रखते हुए माधुरी ने मधुर उपदेश के साथ कहा, लीजिए हाथ मुंह धो लीजिए, एक लोटा बदन में भी डाल लीजिए। ब्राह्मण का चोला ठहरा, कहा है धन की शुद्धि दान से और देह की शुद्धि स्नान से। स्वामी ने जैसे सोते से जगकर पूछा, क्या कहा, धन की शुद्धि स्नान? पार्वती ने वात्सल्य भाव से दोहराकर समझाते हुए कहा, हाँ हाँ, धन की शुद्धि स्नान से। उसके स्वामी ने फिर से उस वाक्य को दोहराया और साश्चर्य मुग्ध दृष्टि से सिर हिलाते हुए बार बार उसकी नीतिमत्ता और बुद्धि की प्रशंसा की। वाह, तुम तो बहुत होशियार हो। पार्वती ने आत्म प्रशंसा से बचने के लिए मधुर विरक्ति से उत्तर दिया, मुझसे तो कैसी कैसी हो और होशियार औरतें हैं। स्वामी ने आश्चर्य से आंखें फाड़कर कहा, अच्छा, मैंने तो शहर और गांव में तुम्हारी तरह होशियार किसी को नहीं देखा। पार्वती ने प्रसन्न होकर विरोध किया, तुमने किसी को नहीं देखा? संभव है पार्वती के स्वामी ने केवल रसिकतावश वह नाटकीय कथोपकथन गढ़ा हो जिससे पार्वती को आत्म संतुष्टि ही मिली।